हेलो दोस्तों, स्वागत आपका एक बार फिर से आपके अपने चैनल learn Italian in Hindi पे। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम बेसिक कॉमन वर्ब सीखेंगे इटालियन लैंग्वेज में, जो डेली बेसिस पे हमारे काम आएगी, जैसे कि सपेरे, फिनीरे, सेंतीरे, ये वर्ब्स है, उनके बारे में आज हम सीखने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है सपेरे वर्ब है, जानने की, सपेरे मतलब कि जानना, नो टू नो। जैसे कि कोई आपको बोल दे साई, साई का मतलब होता है क्या तुम्हें पता है, साई, लो साई क्या तुम्हें पता है। सपेरे वर्ब है लेकिन तू के साथ साई आएगा इसमें, और ईओ के साथ आता है सो, जैसे कि लोसो, लोसो, लोसाई, लोसाई का मतलब क्या तुम्हें पता है। कोई आपको बोले साई तो इसका मतलब होगा कि क्या तुम्हें पता है, क्या तुम जानते हो। और अगर हम जानते हैं तो हम बोलेंगे सी लोसो, लोसो मुझे पता है। तो साई का मतलब होता है क्या तुम्हें पता है, क्या तुम जानते हो। तुम नहीं जानते तो आप बोल सकते हो नॉन लोसो, नॉन लोसो मुझे नहीं पता, I don't know. तो ये है सपेरे वर्ब के बारे में। इसके बाद में नेक्स्ट वर्ब है फिनीरे। फिनीरे वर्ब है ख़त्म करने की, फिनिश्ड। तो फिनीरे वर्ब का मतलब ख़त्म करना, जैसे कि क्या तुमने पूरा कर लिया, इसको बोलना हो किसी को तो हम बोलेंगे आई फिनीतो, आई फिनीतो। आई का मतलब क्या तुमने, फिनीतो माने पूरा कर लिया, ख़त्म कर लिया। आई फिनीतो क्या तुमने पूरा कर लिया, आई फिनीतो। या फिर किसी को बोलना हो कि हम ख़त्म कर देंगे, हम पूरा कर देंगे, तो हम बोल सकते हैं फिनीरेमो। फिनीरेमो मतलब कि हम पूरा कर देंगे। फिनीरेमो नॉन ती प्रेओकुपार्ती मतलब तुम चिंता मत करो, हम ख़त्म कर देंगे, फिनीरेमो। तो ये है फिनीरे वर्ब के बारे में। नेक्स्ट वर्ब है सेंतीरे। सेंतीरे का मतलब सुनना और महसूस करना। ये वर्ब दोनों में काम आ जाएगी, सुनना और महसूस करना। जैसे कि कोई आपको बोले या आपको बोलना हो कि मेरी बात सुनो, तो आप बोल सकते हो सेंती मी। सेंती मी, सेंती का मतलब होता है सुनो, मी माने मुझे या मेरी बात सुनो, तो आप बोल सकते हो सेंती मी। अगर आपको कोई कह दे सेंती, इसका मतलब है कि सुनो, सेंती, सेंती, फेरमा रुको, सुनो, सेंती। तो सेंती का मतलब होता है मेरी बात, सेंती मी का मतलब मेरी बात सुनो, सेंती का मतलब सुनो। तो सेंती का मतलब सुनो। या कोई बोल दे कि को जाती सेंती, ये हो गया महसूस करने के लिए, वो सेंती सुनने के लिए, लेकिन ये सेंती महसूस करने के लिए। को जाती सेंती, तुम कैसा महसूस कर रहे हो, कोजा माना कैसा, तू सेंती माना तुम महसूस कर रहे हो, सेंती। तो सेंती रिवर है दोनों में सुनने और महसूस करने में काम आ सकती है आपके।
जैसे कि आपको बोलना हो मैं स्वस्थ महसूस कर रहा हूँ, मैं अच्छा महसूस कर रहा हूँ, तो आप बोलेंगे mi sento molto mal, sorry molto bene, mi sento molto bene, मैं बहुत अच्छा महसूस कर रहा हूँ। अगर अच्छा नहीं महसूस कर रहे हो, बीमार महसूस कर रहे हो, तो mi sento molto male, मैं बीमार महसूस कर रहा हूँ। तो सेंती वर्ब है सेंतीरे, सुन, आ, सुनने और महसूस करने के लिए। इसके बाद में नेक्स्ट वर्ब है वेनीरे। वेनीरे का मतलब आना, कम। तो वेनीरे वर्ब का मतलब होता है आना। जैसे कि किसी को बोलना हो कि यहाँ आओ, तो इसमें हम बोल सकते हैं विएनी क्वी, विएनी क्वी, यहाँ आओ, विएनी क्वी। इसके बाद में अगर किसी को बोलना हो कि मेरे साथ आओ, तो हम बोल सकते हैं विएनी कौन मैं, विएनी कौन मैं, मेरे साथ आओ। तो वेनीरे वर्ब है आने की। इसमें किसी को बोलना हो कि तुम आओ, तो हम बोल सकते हैं विएनी, विएनी तुम आओ, विएनी क्वी यहाँ आओ, विएनी कौन में मेरे साथ आओ। तो ये हो गई वेनीरे वर्ब के बारे में, इस प्रकार से आप बोल सकते हैं। नेक्स्ट, इसमें किसी को बोलना हो कि क्या मैं आ सकता हूँ, कहीं भी आप जा रहे हो या किसी रूम में एंटर कर रहे हो, रेस्टोरेंट में, बैंक में, तो आप पूछ सकते हो पोसो वेनीरे, क्या मैं आ सकता हूँ। तो पोसो पिछले वीडियो में मैंने बताया था पोसो पुओई, इसका कैसे यूज़ करना है। जैसे कि ईओ के साथ हमेशा पोसो आएगा। अगर किसी को बोलना हो कि मैं कर सकता हूँ, आ सकता हूँ, तो आप पोसो लगाएंगे और दूसरे को पूछेंगे कि तुम कर सकते हो आ, तो उसके लिए हमें पुओई लगाना पड़ेगा। पुओई, पुओई आयुतारमी, क्या तुम मेरी मदद कर सकते हो, या फिर पोसो, पोसो वेनीरे, क्या मैं आ सकता हूँ, पोसो फारे, क्या मैं कर सकता हूँ। तो पोसो हो गया अपने लिए, सामने वाले के लिए पुओई, हम नोई के लिए पोसियामो हमारे लिए। तो ये है वर्ब के कुछ कैसे बनते हैं लाइनें, किस हिसाब से आपको बोलना है उसके बारे में। तो ये वर्ब है। इसके बाद में नेक्स्ट वर्ब है कबीरे। कबीरे वर्ब है समझने की, टू अंडरस्टैंड। कबीरे वर्ब है समझने के लिए। जैसे किसी को बोलना हो कि तुम कुछ समझे, तो आप बोल सकते हो कपिशी क्वालकोजा, कपिशी क्वालकोजा, क्या तुम कुछ समझे या क्या तुम्हें कुछ समझ में आया, कपिशी क्वालकोजा। या किसी को बोलना हो कि तुम कुछ नहीं समझते या तुम्हें कभी कुछ समझ आता ही नहीं, तो हम बोल सकते हैं नॉन कपिशी नियंते, नॉन कपिशी नियंते, तुम्हें कुछ समझ नहीं आता या तुम कभी समझते ही नहीं, नॉन कपिशी नियंते। तो ये है कपीरे वर्ब के बारे में। और किसी को बोलना हो कि समझ गया, समझ गया मतलब पास्ट में गई वर्ब, तो कपितो लगा सकते हो आप, कपितो, कपितो माने समझ गया, आई कपितो, क्या तुम समझ गए, ओ कपितो मैं समझ गया। तो ये है कपीरे वर्ब। नेक्स्ट वर्ब है धीरे। धीरे वर्ब है बताने की, टू से धीरे। जैसे कि किसी को बोलना हो कि मुझे बताओ, तो हम बोल सकते हैं दिम्मी, दिम्मी मतलब कि मुझे बताओ। धीरे वर्ब में इसको किसी से बोलना हो कि तुम मुझे बताओ, तो हम बोल सकते हैं दिम्मी। ये है आज का वीडियो जिसमें हमने आज सीखा है कि जो वर्ब्स है, मोस्ट कॉमन वर्ब्स जो डेली अपने काम आएगी लैंग्वेज बोलने में, उनके बारे में आज हमने सीखा है। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा है। जो चीज़ समझ में नहीं आई है वो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलेंगे नए टॉपिक पर, तब तक के लिए धन्यवाद।